नमस्कार, आप देख रहे हैं BT News Bihar, मैं हूं संतोष कुमार। मेरे साथ हैं माननीय एमएलसी रजनिश कुमार जी। सबसे बड़ी बात है कि जो वर्तमान परिवेश में वातावरण चलता है उसके मुताबिक किसी चीज़ पर निष्पक्ष बयान देना व्यक्तिगत किसी के व्यवहार को दर्शाता है, या जो घटना घटित हो रहा है उसको निष्पक्ष रूप से बोल देना और इसमें सत्ता या अपने दल का ख्याल नहीं करना एक निष्पक्ष आदमी के व्यवहार को दर्शाता है। मैं ढेर सारा स्वागत करूंगा और मैं जानने की कोशिश करूंगा कि क्या वर्तमान परिवेश में जो कोरोना काल चल रहा है इसमें क्या आपको क्या लग रहा है, क्या हमारी सरकार सफल है या हमारा सिस्टम सब दुरुस्त है?
देखिए, पहले तो मैं एक बात बताना चाहूँगा कि कोरोना की यह वैश्विक महामारी इस तरह से आएगी और उसका इस तरह का कहर होगा, इसका किसी को सहज अनुमान नहीं था। जो फर्स्ट फेज में जो आया, इसका लहर आया, उस लहर से हमारी सरकार, बिहार की सरकार या पूरे देश की सरकार ने उससे जूझने का काम किया और माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में या बिहार में <clears throat> माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में जो काम हुआ और वह निकला कि यहाँ कम से कम लोग हताहत हुए, कम से कम लोग प्रभावित हुए बिहार जैसे राज्य में। लेकिन दूसरा जो इसका लहर आएगा वह इतना स्ट्रांग होगा और उससे इतने बड़ी इसकी खराब स्थिति पैदा होगी, इसका सहज अनुमान देश में किसी को नहीं था। बिहार की बात तो छोड़िए, पूरे देश में किसी को नहीं था। और इसलिए ये बात ज़रूर है कि इसमें काफ़ी लोग को हमने खोया है, अपनों को, परिजनों को, जो नहीं होना चाहिए, इसके लिए दुख है। लेकिन इससे साथ-साथ अच्छी बात यह भी है, बिहार का जो स्वास्थ्य का इंफ्रास्ट्रक्चर जो भी था, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये बहुत अच्छा था या सुदृढ़ है, इसको और बहुत कुछ करने की आवश्यकता है, मैं यह पहला कहने वाला व्यक्ति हूँ। लेकिन जो भी था, सरकार के प्रयास से बहुतों जान बचाए गए हैं।
बचाए गए हैं, किंतु जो लहर का प्रभाव था हम उसको झेलने में सफल नहीं हो पाए, लगभग लोग इस चीज़ का वर्णन कर रहे हैं। लेकिन अभी जन अधिकार पार्टी के नेता जाप सुप्रीमो पप्पू यादव के द्वारा जो कुछ कार्य किए जा रहे थे उसमें ऐसे कार्य थे जो जनता के आह्वान पर, या चूंकि वो विधायिका का एक पार्ट रह चुके हैं, बहुत बड़े स्तंभ है राजनीति के, तो इस आधार से जो कार्रवाई कर रहे हैं उनकी गिरफ्तारी हुई और आपका ट्वीट आया है निष्पक्ष रूप से कि क्या ऐसा अधिकार है जो जनप्रतिनिधि हैं या जो पब्लिक फिगर हैं वो खुले तौर पर लॉकडाउन का उल्लंघन करके रोड पर यदि आते हैं, जनता की सेवा में आते हैं, उनको गिरफ्तार कर लिया जाता है, तो क्या कहेंगे उसके लिए?
देखिए, आपने एक साथ कई सवाल किए हैं। सबसे पहले तो मैं आपको यह कहूँगा कि किसी भी जनप्रतिनिधि हो या कोई भी हो, लॉकडाउन का उल्लंघन करने का नहीं करना चाहिए, उसको पालन करना चाहिए। मैं ये बात से सहमत हूँ। लेकिन इसके साथ साथ मैं एक बात और कहूँगा, और जो बात आपने कहा कि निष्पक्षता के साथ आपने जो ये शब्द लगाया, यह समय ही निष्पक्ष और राजनीति करने का वक्त नहीं है। और जब राजनीति नहीं करते हैं तो आप सापेक्ष नहीं रह पाते किसी के प्रति, आपको निरपेक्ष और जनता के और मानवता के बचाव के लिए मानवता के पक्ष में बोलने की आवश्यकता है। चाहे कहीं कोई दिक्कत है, कहीं कोई कठिनाई है। और एक जनप्रतिनिधि को तो बिल्कुल ऐसे समय में जब यह महामारी से लाखों लोग हताहत हो रहे हैं, ये परिस्थितियाँ बनी हुई है, आप देख रहे हैं, मैं उसकी चर्चा करूँ तो बड़ा लंबा समय लगेगा। मैंने आज अखबार में देखा तो बहुत देर तक मैं विस्मित हो गया और मुझे बहुत ही मन ठीक नहीं लगा जब 40 करीब करीब लाश गंगा के किनारे पड़ा हुआ। आप देख रहे हैं, कल ही मैंने एक अखबार में अखबार में पढ़ा कि एक बछवाड़ा के प्रभारी चमथा के कोई पेशेंट मर गए थे कोविड में और उसका परिजन नहीं आया तो डॉक्टर जाके उसका अंतिम संस्कार कर रहा है। कैसी कैसी घटनाएँ हो रही हैं। ऐसी परिस्थिति में निश्चित तौर पर किसी भी राजनेता को, जनप्रतिनिधि को, सार्वजनिक जीवन जीने वाले व्यक्ति को अभी मानवता की रक्षा में आगे आना चाहिए। चाहे पप्पू यादव जी जो हों, चाहे कोई भी हो, किसी भी राजनीतिक दल का कोई कार्यकर्ता, जनप्रतिनिधि अगर आगे आकर के कोई काम कर रहा है मानवता की रक्षा करने के लिए, उसके प्रयास से एक भी अगर जान बच जा रहा है तो हमें उसकी तारीफ करनी चाहिए, हमें उसका हौसला बढ़ाना चाहिए। और अभी राजनीतिक दल के रूप में, दलीय व्यवहार के रूप में या पक्ष विपक्ष के रूप में ऐसी कोई बातचीत नहीं करनी चाहिए। मैं सरकार से भी कहूँगा कि सरकार को ऐसे समय में, पुलिस को ऐसे समय में पूरी तरह से अपना विनम्र चेहरा जनता के सामने लाना चाहिए। ठीक है, कानून का उल्लंघन हुआ है, वह एक अलग पक्ष है, उसको देख लेंगे। लेकिन पप्पू यादव जी, मैं देखता हूँ, देख रहा हूँ, पप्पू यादव काम कर रहे हैं, वो लोगों के बीच जा रहे हैं। अब जो लोग नहीं जा पा रहे हैं मैं उनके बारे में भी कुछ नहीं कहूँगा, लेकिन जो लोग जा रहे हैं जनता के पुकार पर, जनता के समस्याओं को उठाने पर, उनके समाधान के लिए कोई अगर एक ऑक्सीजन सिलेंडर लेके ही दौड़ पड़ता है तो हमें तो यह देखना पड़ेगा कि आखिर वह अगर उल्लंघन कर रहा है, उससे उल्लंघन हो रहा है, तो यह जनहित में उल्लंघन हो रहा है या वह अपने व्यक्तिगत हित के लिए उल्लंघन कर रहा है। इस पर तो एक लक्ष्मण रेखा होनी चाहिए, इस पर तो विचार करना ही पड़ेगा। अभी हर जनप्रतिनिधि को मैंने कहा कि हर ऐसे लोग जो सार्वजनिक जीवन जीते हैं उनको इस कोरोना महामारी में जो कुछ भी हो सकता है मानवता की रक्षा के लिए, वह काम करने के लिए उनको पूरी तरह से छूट दी जानी चाहिए।
साफ है कि किसी भी जनप्रतिनिधि की व्यवस्था हो सकती है कि वो पब्लिक के सामने नहीं आ पा रहे हैं, लेकिन जो आ रहे हैं वो सम्मान योग्य होना चाहिए। बहुत बहुत आभार सर आपका कि आपने एक निष्पक्ष रूप से वास्तव में जो व्यवहार होना चाहिए जनप्रतिनिधि का वो प्रस्तुत करने की कोशिश किया है और मुझे लगता है कि आपने ट्विटर के माध्यम से आह्वान किया है कि उनको अविलंब छोड़ दिया जाए। बहुत
तुरंत रिहाई हो ताकि वो जो काम में लगे हुए हैं मानवता की रक्षा के लिए और जो जिस तरह से कोविड मरीजों की सहायता में वो लगे हुए हैं, उनका जो पूरा टीम लगा हुआ है उसको और बूस्टअप करना चाहिए, वो और जितना कर सकते हैं उनको करने के लिए छूट दी जानी चाहिए।
जो विपक्ष के बहुत सारे लोग हैं इस चीज़ पर आरोप भी लगा रहे हैं कि वो बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, वो निकल के आना चाहिए। नेता यदि आते हैं तो हमें लगता है कि शायद उनके माध्यम से बहुत कुछ जो खामियां हैं उसको हम देख पाएंगे।
नहीं, देखिए, हर जनप्रतिनिधि का काम करने का अपना तरीका अलग-अलग होता है। मैं ये नहीं कहूँगा कि हर प्रतिनिधि श्रीमान पप्पू यादव जी जी के जैसा ही काम करे या पप्पू यादव जो कर रहे हैं वही एक रास्ता है और कोई रास्ता नहीं हो सकता है। ये अलग-अलग हो सकता है, काम करने का तरीका अलग-अलग है, लेकिन इतना तो ज़रूर है, यह एक बात ज़रूर सत्य है और एक बात ज़रूर एकदम क्लियर है कि जनप्रतिनिधियों को अपने अपने तरीके से इस कोरोना की महामारी में, इस संकट में, भीषण संकट में जनता की मदद के लिए हर तरह से आने की आवश्यकता है। हाँ, इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि वो बाहर निकल के ही काम करें। मैंने कहा ना, मैं पहले ही कहा कि काम करने के तरीके अलग-अलग हैं और जो नहीं निकल पा रहे हैं उनकी व्यवस्था भी हो सकती है, कोई बीमार होंगे, किसी के परिजन बीमार हैं, इसलिए उनको भी बाध्य नहीं किया जा सकता है। या मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जो बाहर नहीं निकल पा रहे हैं वो कुछ नहीं कर पा रहे हैं या उनसे कुछ नहीं हो रहा है, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ। वो घर बैठे भी बहुत काम कर रहे हैं। मैं ही बहुत बाहर नहीं निकल पा रहा हूँ, लेकिन मैं घर बैठे जितना हो सकता है, जो लोग फ़ोन कर रहे हैं, जो हमारे पार्टी के वर्कर हों, आम जनता हो, हमारे पंचायती राज के प्रतिनिधि हों या कोई भी फ़ोन कर रहा है, उसको हॉस्पिटल में बेड, ऑक्सीजन, दवा, सलाह, जो कुछ भी हो सकता है, मैं और मेरी पूरी टीम आप देख रहे हैं कि सब बैठ के यहाँ से कर रहे हैं, तो मैं कर रहा हूँ। लेकिन सबको कुछ न कुछ करना चाहिए और जो लोग ऐसा कर रहे हैं, मानवता की रक्षा में लगे हुए हैं इस कोरोना की वैश्विक महामारी और इस समय, उनको निश्चित तौर पर समाज और सरकार के द्वारा उनको प्रोत्साहित करना चाहिए, उनको हतोत्साहित नहीं करना चाहिए। इसीलिए मैंने ये कहा कि अभी ये समय नहीं था कि श्रीमान पप्पू यादव जी को गिरफ्तार किया जाता, इसलिए उनकी रिहाई तुरंत।